Hello guys, welcome back to my new video. में बात करने वाले हम nifty बैंक के बारे में कि कल की आपकी प्लानिंग कैसी रहनी चाहिए, किस तरीके से कल आप पैसा बना सकते हैं, आज के दिन क्या पैसा बना हमारे मेंबर्स का, और टेलीग्राम पर आज हमने जो आपको ट्रेड दिया था उसमें कुछ बना या नहीं बना, सबके ऊपर हम बात करेंगे। आपका काम है कि वीडियो को देखो, समझो, सीखो, उसके बाद अपना प्लान एग्जीक्यूट करो नेक्स्ट डे मार्केट के अंदर। तो अगर हम यहाँ पर नोटिस करें तो मैंने आप लोग को कल के दिन क्या बताया था, मैंने बोला था कि आपको पुट साइड में एक बढ़िया ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है, जो कि हमारा सक्सेसफुल ब्रेकडाउन नहीं बोला जाएगा, क्योंकि मार्केट ने कितना मूव दिया। अगर हम ब्रेकडाउन की बात कर रहे हैं तो 500 से लेके 150 पॉइंट, इसको नहीं ब्रेकडाउन बोलते हैं। हमारा या यानी कि मेरा जो व्यू था वो था कि मार्केट 46,000 तक आ जाएगा विद इन कुछ मिनट, यानी कि 10-15 मिनट के अंदर मार्केट को फॉल फॉल डाउन करके 46,000 आना चाहिए था, जो नहीं हुआ। अब जल्दी से देख लेते हैं आज के हमारे मेंबर्स के प्रॉफिट। सो गाइज, ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है, आप लोगों से बोलूँगा कि आप जाके इसको ज्वाइन कर लीजिए, रिक्वेस्ट है, सो that आप भी कुछ ना कुछ पैसा बना पाएँ, क्योंकि आज के दिन भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर ट्रेड दिया था और वो 100 पॉइंट का ट्रेड बना था। One nine seven two two three two four zero, ग्यारह हज़ार छः सौ, दो हज़ार सतानवे, दो सौ तीन, तेरह सौ, तीन हज़ार दो सौ, दो हज़ार तीन सौ अट्ठाईस। फिन nifty का ये हमारा ओवरऑल एक ट्रेड था जो 2 बजे एग्जीक्यूट हुआ था। वन इस टू वन का रेशियो में इसमें हमें प्रॉफिट हुआ। इधर हमको ऑलमोस्ट 45 पॉइंट मिले। उसके बाद हमें यहाँ पर फिन nifty में जो ट्रेड दिया था उसमें 4000 मेंबर्स ने पैसा बनाया, ठीक है। यहाँ पर शॉर्टिंग की गई है, यानी कि ज़्यादा पैसा लगा के जो लोग करते हैं ना वो किया गया है, ठीक है। ट्रेड था हमारा ये, लेकिन इसमें सेल ना करके कॉल शॉर्ट किया गया है, ठीक है। तो उस चीज़ को ध्यान रखो, आप ये मत बोलना अरे इसमें तो कॉल ले रखा है, नहीं भैया, सेल किया गया है, तो इसमें ऐसे ही पैसा बनता है, ठीक है। चलिए, ये तो बात हो गई कि हमने आज के दिन क्या पैसा बनवाया। एक लॉस भी है, उसको मैं डालना भूल गया हूँ, बस बता रहा हूँ आप लोगों को, लॉस भी हुआ है आज मॉर्निंग के टाइम में कुछ लोगों का। चलिए, अब यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे तो मैंने आप लोग को एक बढ़िया ट्रेड दिया था डाउन साइड के लिए। ये था हमारा ट्रेड 46,430 के नीचे आपको करना था स्कैल्पिंग। अब यहाँ पर जो नोट करने वाली चीज़ है वो ये है कि रिजेक्शन लेके आए ऊपर से देन 46,400 के नीचे एक और चांस बन सकता है पुट में। अब इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, रिजेक्शन लेके आए वाली बात को दस बज के तेरह मिनट पे। अब जल्दी से देख लेते हैं, पहले आ जाता हूं मैं 5 मिनट के चार्ट पे। सो, अब यहां पर हमारी कहानी शुरू हुई थी कैसे, मैं बता देता हूं आप लोगों को कि आप किस तरीके से फॉल को भी कैप्चर कर सकते थे। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे, पहले मैं आपको समझाऊंगा 5 मिनट की कैंडल पे, देन आपको समझाऊंगा मैं 1 मिनट कैंडल पे कि किस तरीके से आप यहाँ पे पकड़ सकते थे। मैंने आपको क्या बोला, मैंने सबसे पहले आपको लेवल दिए 46,400 के, यानी कि ये वाले लेवल, सॉरी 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 46,400 के लेवल है, ये वाले लेवल जहां मैंने बोला कि आपको लेना है पुट साइड में, पर पहले मैंने बोला था 46,430। अब मार्केट इतनी तेजी से गिरा, हो सकता है कि इस कैंडल में किसी ने ले ना पाया हो। तो अब कैसे आप एंट्री करोगे? तो मैंने क्या बोला कि कैंडल क्लोज हो, ऊपर जाएगा, रिजेक्शन लेके आएगा, तब आप इसमें एंट्री करेंगे। और अगर आप 46,400 पे एंट्री करते तो आपको इसी कैंडल में पहले तो अच्छा खासा आपको 70 पॉइंट मिलता, और अगर आप एक एसएल के साथ करते तो आपको ये वाले लेवल यानी कि 320 के लेवल भी मिल जाते, यानी कि 46,400 से 320, wait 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 wait, is this 320 या 320, ये वाले लेवल आपको मिल जाते। ठीक है, कैसे? ऑब्वियस सी बात है, आप एंट्री करोगे तो एक एसएल के साथ काम करोगे ना। अगर आपको 100 पॉइंट चाहिए तो आपको देखो, मेरे कायदे के हिसाब से बताऊं तो एटलीस्ट 40 पॉइंट एसएल रखना चाहिए अगर आप 100 पॉइंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं ट्रेड से। मोमेंटम में आप अगर ट्रेड ले रहे हो तो आप 15 20 10 ऐसा आप एसएल रख सकते हो, लेकिन अगर आप कायदे वाली ट्रेड ले रहे हो जिधर आपको ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड आपका सही होना चाहिए तो आप वन इस टू टू का ही रिस्क रिवॉर्ड रखते हैं। मैं तो यहाँ पे फिर भी बोल रहा हूँ कि अगर आप 100 पॉइंट चाहते हो तो 40 पॉइंट का तो आपको देना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर मैं आ गया एक मिनट चार्ट के ऊपर आपको समझाने के लिए कि पुल बैक किसको कहा जाता है, मार्केट में कैसा फॉल आया था और आपको कैसे बचना चाहिए और लोग कैसे ऐसी जगह पे ट्रैप हो जाते हैं वो भी बता देता हूँ मैं। तो देखो भाई, यहाँ पर ये जो कैंडल है इसमें आप देखो कि नीचे से कितना रिजेक्शन है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ऐसे फॉल में यहाँ पर एंट्री करते हैं, यानी कि वो जितने जब एंट्री कर रहे होते हैं तब उनकी एंट्री होती है यहाँ पर, और ये लेवल है 46,400 का, ये लेवल है 46,460 का, यानी कि 60 पॉइंट में उनका लग जाता है स्टॉप लॉस और वो हो जाते हैं बाहर। फिर करता है उनकी डायरेक्शन में मार्केट मूव और वो बोलते हैं अरे यार मैंने जब लिया घूम गया, मैं जैसे ही निकला मूव कर गया। तो गाइज ऐसे आपको पुल बैक पे एंट्री करनी होती है। देखो ये कैंडल गिरी, मैंने अपने मेंबर्स को बोला पुल बैक ले, नीचे आए तो आपको यहाँ पे एंट्री लेनी है। तो इतने में क्या होगा कि आप यहाँ पर अपना ट्रिगर प्राइस लगा लोगे, आप यहाँ पे लिमिट ऑर्डर डाल दोगे कि इस प्राइस पे आपको बाइंग चाहिए है, तो वो बाइंग जैसे ही आपकी होगी इतना तेज मोमेंटम मिलेगा ना ये कैंडल का, और ये कैंडल आपकी 40 पॉइंट की कैंडल थी मिनिमम। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ले सकते थे फ़ायदा। अगर हम अपसाइड की बात करें तो निफ्टी बैंक के चार्ट पे ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 25 पॉइंट पीछे आया, यानी कि 46,425 के आसपास। तो अब 25 पॉइंट पीछे आया तो आप खुद ही सोच लो कि कितना ही आपका इसमें दस पंद्रह पॉइंट भी एसएल नहीं जा रहा होगा, तो आपको यहाँ रुकना चाहिए था। क्यों रुकना चाहिए था? क्योंकि मेरी एक्सपेक्टेशन थी यहाँ से बड़ा वाला फॉल, ठीक है। तो आपको एटलीस्ट एटलीस्ट ये स्विंग का लो लेके चलना चाहिए जब आप बड़ा कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हो ना उसके लिए, तो आपको आराम से ये पूरा एरिया कैप्चर करने को मिल जाता। बट कोई बात नहीं, अगर आपने यहाँ 40 पॉइंट 50 पॉइंट लिए बहुत है, अगर आपने यहाँ पे ले लिया तो भी बहुत है, और एक जो अपसाइड का दिया था उसमें 30 पॉइंट बने वो ले लिया तो वो भी बहुत है। तो पॉइंट इज, यहाँ पर समझाना मैं ये चाह रहा हूँ कि आप गलत मत घुसो, यानी कि जब आ, कोई भी कैंडल बन रही है ना और उसमें नीचे से रिएक्शन आ जाए ना, तो थोड़ा रुक के लो, उसका लो निकलने दो, उस पॉइंट पे लो, अदरवाइज आप फंस जाओगे और लॉस करा लोगे। अब आ जाते हैं हम वापस से अपने पाँच या पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर कि कल की हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। एक बात आप ये समझो कि सेलर्स मार्केट में ना तो बायर्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नज़र आ रहे हैं मुझे, ना सेलर्स बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड नज़र आ रहे हैं मुझे, ठीक है। एक ये आपको समझना पड़ेगा। दूसरी कहानी, ये जो ट्रेंड लाइन की कहानी आप देखो, ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन मार्केट ने लिया है बार बार और वहीं से आपको एक बढ़िया सा कैंडल बना के दिया। अब देखो लास्ट टाइम फ्रेम में देखो पंद्रह मिनट का चार्ट है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग आई है भैया। तो ऐसे ही तो ट्रेंड लाइन मैंने नहीं दी है, समझ रहे हो ना कि कुछ तो सोच के दिया है ना आप लोगों को। तो अब कल की प्लानिंग आपको बता देता हूँ कि कॉल साइड में हमारी प्लानिंग हो सकती है मॉर्निंग टाइम में, और वो प्लानिंग कैसे रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए, आपकी प्लानिंग कुछ ऐसी रहने वाली है। 46,700 एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है हमारे लिए। अगर हम कल इसके ऊपर निकलते हैं, आपको रखना है एक स्मॉल सा एसएल, ठीक है, और ये मॉर्निंग टाइम में ही होगा, एटलीस्ट इतना मान लीजिए हाफ, इन कैंडल्स का हाफ। अगर यहाँ से हम कल के दिन ऊपर निकलते हैं तो आपको एक बढ़िया टारगेट देखने को मिल सकता है। पहला टारगेट है आपका 100 पॉइंट का, दूसरा टारगेट है आपका 47,000 का, यानी कि ये पूरा एरिया आपका कॉल साइड का कल कैप्चर हो सकता है एक ही ट्रेड के अंदर, या फिर मोमेंटम के साथ, यानी कि ये निकाले मार्केट ऊपर जाए, साइडवेज हो फिर चला जाए, इस तरीके से ये हमारा प्लान है कॉल साइड का। बट उसके लिए हमको वेट करना पड़ेगा 46,700 का। अब बात करें अगर हम डाउन साइड की, तो मार्केट है ना भाई, किधर भी जा सकता है। तो अगर हम डाउन साइड की बात करते हैं तो अब मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ टिल when. ओके, हम एक बार वापस से ट्राई कब कर सकते हैं 46,500 के नीचे। अगेन हमारी सेम प्लानिंग के साथ हम जाएंगे जो हमने कल सोचा था। अगर हम 46,500 के नीचे आते हैं तो वापस से हम ये एरिया पे आएंगे, ठीक है।
ये एरिया पे आने के बाद हमारे जो बड़े टारगेट हैं वो हैं 46,000 तक के, ठीक है। लेकिन 46,500 के नीचे कुछ क्लोजिंग मिले, कुछ स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल मिलेगी, तब हम ये प्लान कर सकते हैं पुट साइड के लिए, ठीक है। ज़्यादा मेरा व्यू कॉल साइड का है, लेकिन मार्केट है, कुछ भी कर सकता है। आज मेरा व्यू था कि मार्केट गिर जाए, लेकिन लेट्स सी कि कल और परसों में कुछ हो सकता है, क्योंकि एक्सपायरी भी है तो हो सकता है कुछ धमाका हो जाए आने वाले टाइम में, जो मुझे लग रहा है। परसों का वेट है, मुझे लगता है दो दिन में कुछ बड़ा होने वाला है एंड उसी में हम बड़ा कैप्चर करेंगे। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो मेरे से पूछ सकते हो। आई होप आपको सब कुछ बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने समझाया है एंड प्लीज़ यार सपोर्ट किया करो थोड़ा। Thank you.